गर्मी इतना ज्यादा हो रहा है गर्मी जिंदवान है और सुब बढ़िया तो माई डियार बंधू एंड साथियों बहुत दिन के बाद गुड मॉर्निंग एंड सुप्रभाक्रम तो मैं हूँ सुकस कुमार और स्वागत है एक मज़ेदार ब्लोग में और हाँ बहुत दिन बनवास में था तो दाड़ी बढ़ चुका है और हाँ और और कुछ नहीं हाँ तो अभी आया हो खेत में और अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम और सुभा भी आया था एक्चली बहुत गर्मी हो रहा था इसलिए सुट नहीं किया यह देखा कुछ पूटेज कि गर्मी इतना ज्यादा हो रहा है कि गर्मी जिन्दवाद और आया था इसलिए कि ट्राक्टर चल रहा था हमारे खेत में अभी आया हो इसलिए कि जो खेत का पानी है तो कहिंसे निकल तो नहीं रहा यह देखने के लिए आया हो और कहीं से निकल नहीं रहा तो वापस चलेंगे घर पर मैं सोच रहा हूं हमारे इधर ट्राक्टर चल रहा था और मैं जाओंगा भी इधर उधर भी हमारे खेत हैं तो क्या हाल पर है वहीं देखने जा रहा हूं हाँ वहीं देखने जा रहा हूं हाँ तो इस साल एक प्रोब्लम है प्रोब्लम यह है कि हमारे ओडिसा में धान के बिज बहुत हाइपर मिलता है और बैंगल में थ्वड़ा सस्ता होता है और इसलिए हर सल हम बैंगल से लाते हैं और इस सल तो लोकडाउन है जा नहीं सकते हैं जाएंगे जरूर छुपछुप कैसे और इधर है 0 । इधर हमारे ओड्रीशाम का चोकी चल ह entering कि चल रहा है तो छुपचुप के जाना पड़ेगा अगर जाते हैं तो ब्लोग जरूर बनाएंगे और एक जरूरी बात इस दाढ़ी को थोड़ा इग्नर करना यह बढ़ चुका है कड़ दूंगा पर अब ही बढ़ चुका है अब वीडियो बहुत लेट चाहरा दो यह थोड़ा काम था है फ्सकार नहीं कर दो है है नो किसका अच्छा हो एक टे नो को है धिर साथचπे करूं आया अधिर घर-धै कर फोकुर छाव दालने की हां तो आःका वलोग में हां जब दाखे कुछ नहीं मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में तब तक के लिए बाट सब्सक्राइब ठोड़ा कार लेना और और ख्याल रखना अपना और अपनों का